हलो मेरा नाम डॉक्टर दिपक यळगर है मैं मनोविकार तक गया, सेक्स फ्रोक विशेश अद्निया, सम्मोन तद्निया, नशामुक्ति तद्निया, NLP कोच और ही ट्रेनर हूँ मैं आपको बताने वाला हूँ जनरल एंग्जाइटी डिसॉर्डर के बारे में जनरलाइज एंग्जाइटी डिसॉर्डर, कुछ लोगों को जनरलाइज एंग्जाइटी रहती है, वह उनको चिंटा कंटिनुजली ओन्गॉइंगली एक सरी की लगी रहती है, और वही दिजे मैने तक चिंटा है, 6 मैने तक और उनका जीवन खराब कर रही है रोश का जीवन तो डिफिनेटली उसको उसका इलाज करना जरूरी है अब जैसा बच्चे स्कूल से बराबर आएंगे कि नहीं आएंगे बच्चे स्कूल में जाएंगे तो एक्सिरेंट होगा क्या पती या पतनी को घर में लेट मतलब घर में आने को देरी हो गई तो क्या हो गया कुछ एक्सिरेंट हुआ होगा क्या फिर फोन आया अन्नोन नंबर है तो किसका कोन आया फिर पानी नहीं आया तो अभी आज कैसा हो हो गाड़ी ठीक नहीं हमकर धन्दा चछेलेंगा और नहीं चेलेंगा माल आएंगा और बिला जाता है कि यह लोग पुर वरी टेन्षंटा में रहते हैพ lors सुछावन जिता जो है वो मरे हुए आतमी को जलाती है और चिंता जो है वो जीवित आतमी जने उसको जलाती है, वो जलते रहते अंदर से, छोड़ी बात के उपर चिंता, नमर दो इनको बहुत चिर्ट्टिडापन है इसके वज़ा से, तो कि वो शांति नहीं रहती दिमाग में, एट इसकी वचे से होता है कि उनको पूरा बदन जल्दी थक जाता। शाम तक पूरा जूस निकल जाए गा, इनकी पूरी गैरंटी ओर मेंनकी खतम हो जाएगी 있고 पिट में दर्द में दर्द हाथ पएर में दर्द सिर में दर्द एसा पूरा और शाम तक यह लोग कोई काम के रहते नहीं है, इतना चिंटिटापन, चिलाएंगे लोगों के ऊपर, गुसा करेंगे, गाली कलोज करेंगे, मतले इनके आजु बाजु के लोग खुश नहीं रहते, चिंटा चिंटा, पिर तीसरा जो महत्वक आया है, इनके नीन खरब हो ज नीन खुल जाना, या फिर सूबह जल्दी नीन खुल जाना, या फिर नीन लगती है तो नीन में सपने, या नीन आती भी है तो रिफ्रेशिंग नीन ने लगती है, जैसा फ्रेश होगे सभेरे, उठने के बाद में ऐसा लगता नहीं है, और फिर नीन नहीं होई, तो फिर प्राब्लिम रहते हैं पिर यह लोग हर दम जैसा सीट के उपर हम ऐसा बोलते हैं कि सीट के एकडम कोने पर आके बैठे होई रहते हैं मतलब जैसा है हर दम ऐसा टेंशन में रहते हैं और हर दम ऐसा कुछ भी हो जाएंगा, अलवर्ट और जैसा कोई भागना है कोछ भी हो जाएंगा ऐसा मतलब हर दम उनका ऐसा बढ़ता रहता है को उस्विख हो जाएंगा घबराट हो जाएंगी कुछ भी घटटबर हो जाएगी और लेक sitting on the edge तो sitting on the edge हम कहा होते हैं जैसी कि एकदम कुर्सी पे एकदम edge पे बैठे होई लोग है फिर यह लोगों को phobia रहा है phobia को specific situation का phobia मतलेm excessive irrational fear काफी सारा дर मतलब इनको बहार निकलने का डर open place में जाने का डर open space में जाने का डर फिर रास्ता पार करने का डर या ऊचाए पे जाने का डर या बंढ़ कुली में रहने का डर जा 다음 है по बात है नहीं मगर उनको कुछ तो भी ऐसा डर लगे रहता है और वो प्रेटिकलर सीचेशन का ही डर है और यह लोग उनको भीमारी हो सकती है वह है पैनिक डिस ओर्डर की मतलों को इसे बीच बीच में एटक आ जाते हैं और एटक ऐसे होते हैं कि उसमें इतना उनको इतनी तक और वो पंदरा बीस मिनिट तीस मिनिट तक आदा घंडा एक गंटा चलेगा और उसमें ऐसा अटा कि यह उसलों अबर जाएंगे देखने वाला उनको क्या हुआ कि उसको पैनिक अटेक हा जाते है और वो पैनिक अटेक में फिर यह भाग दोड देंगा डॉक्टर के पास म जाएंगा कुछ तो भी हो जाएंगा ऐसा उसको डर लगता है और उसको इंजेक्शन देना दबाई देना सलाइन लगाना कुछ तो भी करना पड़ेगा बाद में वह अच्छा हो जाएंगा तो इसे जेनरलाइज NLP के टेनिग के exercise योर वो इसमें काम में आता है उसमें modularization hypnotic desensitization फिर meditation ऐससे अलग अलग उसमें उक्षार है वह एक्सपर्ट से लेना पर ज़रुरी है और वो ही ही ती लेते है तो कि quality of life, जीवन का दरजा जो है, वो definitely अच्छा हो सकता है, वो काम कर सकेंगे, अपनी जो फैमिली उसको परापर देख सकेंगे, ने तो फिर होता क्या है कि लोग नुकरी छोड़ देते हैं, घर में बेटे हैं, कहीं आते जाते नहीं हैं, कामजन्दा बन और फिर निका में हो जाते हैं, तो इनको यह इदी इलाज किया, तो यह लोग जरूर अच्छे हो जाएंगे, और अपना जीवन जीएंगे, आपके संपर्क में आने वाले काफी सारे लोगों को यह होँगा, कमसे कमें ऐसा बोला जाता है कि 5-10 तका लोगों को कुछ ना कुछ सरकाट डर रहता है, यह आप वीडियो जरूर लोगों को शेर करो, ताकि उनको बता चलेगा कि अपने को कुछ तो भी है, तो उसके लिए फिर अपने इनलाश कर सकते हैं, किसका किसी सला ले सकते है, किसकी कोचिंग ले सकते है और वह अच्छे हो सकते हैं, तो यह जरूर शेर करो, संस्क्राइब करो, लाइक करो, थैंक यू बेरी मच्चु. झाल झाल